असलाम अलेकुम क्लास फाइफ लास्ट क्लास तक आपने अडिशन लाज नंबर्स को पढ़ा था उसमें हमने प्रैक्टिस जोन के क्वेस्टन भी कॉपी पे किये थे आज हम पढ़ेंगे प्रापर्टीज आफ अडिशन अभी फिलहाला आपका बुक वोगा जब आपको दूँका ताब आपको क्योजी है आपने अप प्रापर्टीज आफ अडिशन करते हैं जब अडिशन के बड़े कॉश्चन कर रहे होंगे उसमें कौन कॉनसी क्यासी प्रापर्टीज आएंगी वो हम देखते हैं सबसे फ़र्स प्रापर्टी जो आपकी बुक में पेज नं नंबर में एड़ किया जाए जिरो किसी भी नंबर में एड़ किया जाए तो नंबर इट सेल्फ दुबारा आ जाएगा फॉर इक्जामपर यह देखें फस्ट वाला क्वेस्टन है आपके बार त्री एट सेवन नाइन फो सिक्स टू को अगर हम जीरो एड़ करें तो सेम उसी नंबर आपकी पास आजएगा तो जिरो प्रपरटी से में क्या बताया करते जिरो एड टुए डिलोने एड़ करें तो हमें 0 मिल जाता है second property जो हमने पढ़नी है वो है associative property यह आपने दिहान से समझनी है कि इसमें हमने concept processes करने हैं या किस तरह हमने इसको solve करना है देखें the sum of addendant remains the same even if the grouping of the number change addendants कहते हैं यह these values को addendants कहेंगे कहता है कि अगर साम इंती अगर स्थ्री वैल्यूज है वान वैल्यू वान वैल्यू वैल्यू टू वैल्यू थ्री इन तीनों का सम सेम होगा बेशगर हम इनकी place को चेंज कर दे कैसे देखें यह first second third अब देखें साथ वाली में आंसे दोनों का सेम आ रहा है आपके बास लेकि next step में आपने second और third को पहले plus किया और first को बाद में means आप addition में अगर आगे पीछे भी कार लें तो कोई problem आपको face नहीं करना पड़ेगी तीसरी जो property हमने पढ़ने है वो है commutative property बच्छे कौन सी property यह commutative property even if the order of the attendance change that remains same अगर इस तरह में क्वेस्टन में आप order भी चेंज करते पर नीचे वाली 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 को नीचे भी लिख दें तो आपके पास answer same आएगा answer में कोई भी difference नहीं मजूद होगा आप इसे करके देख लीजेगा इसके बाद एक प्रैक्टिस जोन है आपने प्रैक्टिस जोन में करना है कि इन दोनों का sum same equal होगा this one और this one value कि इसकी सिरफ इसने क्या क्या places change कि हुए है next में अगर आपने same value देखें आपके प आपने इस value में zero को add किया है further अगर आप मूव करें the two eight three nine seven four six तो आगर आप इसमें answer देखें प्रैक्टिस जोन में वह भी same means आपने इसमें भी zero add किया अगर आप इस properties को दिहान से अगर study करेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि यह इसमें associative property यूज़ करेंगे कौन सी property ने यूज़ किया associative property देखें first second third आप निगा किया पहले first second को add किया फिर उसमें third add करेंगे ठीक है वो equal होगा first को add किया third second को add किया third third को second को add किया first को add किया और center में किया third इससे हमारे पास जो sum होगा वो equal ही आएगा आपने इसकी practice करनी है इसे अपने copies पर इसे अपनी books को solve करना है आपने आपका काम यह है कि आपने question number practice zone में जो d part है क्या काम है question number d part है इन तीनों को इस side को भी solve करना है और इस side को भी solve करना है और check करना है क्या वाकिया आपका answer equal हाता है कि नहीं तो आज का lecture सिर्फ इस properties पर ही है addition की properties पर सबसे पहले हमने पढ़ी zero property तो zero property हमारे पास क्या थी कि अगर किसी भी number में zero add करे तो वह same answer हमें provide करेगा यह हम इस question में भी देख सकते है second property हमने इसमें property कि the sum of the tenders जो हमारे पास values है इनका sum सेम रहेगा अगर हम इनको grouping change कर दें अगर हमने first two को पहले add की है और बाद में third वाली को add करें फिर बाद में first वाली को add करें clear है third property थी हमारे पास commutative property property हमारे पास किया है कि अगर हम उनके order भी change कर दें means जो नीचे वाली value जो बाद में plus कर रहे हैं अगर हम उसे पहले plus कर दें और जिसे पहले plus कर दें से बाद में plus कर दें तो हमारे पास answer same रहेगा और इसमें आपका homework यह होगा कि आपने practice zone का से solve करनी है मजीद यह कि question number two one का D part है इसको आपने solve करना है आज के लिए फिलार इतना ही आप यह कीजिए का इंशालला हम next lecture में इसे आगे मुझीद को पढ़ेंगे next हम subtracting large numbers को discuss करेंगे